उनका मैसेज कब आएगा? वो मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं? वो मुझे मैसेज क्यों नहीं कर रहे हैं? इसी बात को आज हम जानने की कोशिश करेंगे और इसकी एक अच्छी प्रिडिक्शंस हम आप सभी के लिए करने वाले हैं। हम तीन कार्ड यहाँ पे निकालने वाले हैं। आपको एक कार्ड चूज़ करना है और फटाफट से देखना है कि आज आपके वो आपको कब मैसेज करने वाले हैं। फिर चाहे मेल हो या फीमेल हो, ये दोनों के लिए लागू होगा। अच्छा, ये लागू उन्हीं के लिए होगा जिन लोगों के पार्टनर उनसे बात नहीं कर रहे हैं या उनसे काफ़ी दिनों से बात नहीं हुई है। ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए लागू होगा, ठीक है। और जो जो लोग इस चैनल से जुड़े हुए हैं, मेरे से जुड़े हुए हैं या फिर मेरे से नहीं जुड़े हुए हैं, जो लोग नहीं जुड़े हैं वो फटाफट से इस चैनल को फॉलो कीजिए और आज आपको मालूम पड़ने वाला है कि कब उनका मैसेज आपके पास आने वाला है। फटाफट से सेलेक्ट कीजिए और card number one, card number two and card number three और जानिए कब आएगा उनका मैसेज, क्यों नहीं कर रहे हैं वो मुझे मैसेज। जिस किसी ने भी कार्ड नंबर वन चूज़ किया है, मैं उसके लिए बताना चाहता हूँ कि उनका मैसेज, उनके पार्टनर का मैसेज उनके पास कब तक आने वाला है और वो क्यों उनको मैसेज नहीं कर रहे हैं। पहली बात आप ये समझिएगा कि एटलीस्ट उनके पार्टनर का मैसेज आने में दो हफ्ते से दो महीने का समय लग सकता है और मोस्टली टू मंथ का समय। It means कि अगर ये अभी जून का महीना चल रहा है तो जून जुलाई ख़त्म करने के बाद अगस्त के महीने में वो आपको मैसेज या कांटेक्ट करना शुरू कर देंगे। साथ ही साथ वो ये भी बोलना चाह रहे हैं कि भाई मैं क्यों आपसे बात नहीं कर पा रहा हूँ। तो अगर बताऊँ तो वो ये बोलना चाह रहे हैं कि मैं इस समय काफ़ी ज़्यादा बिज़ी हूँ, मेरे ऊपर काफ़ी सारी ज़िम्मेदारियों का बोझ है, मुझे अकेले ही सब कुछ हैंडल कर, करना पड़ रहा है और ये बात मैं तुम्हें खुल के बता भी नहीं सकता हूँ। ये मेरी ऐसी मजबूरी बनी हुई है कि मैं तुमके तुम्हारे सामने इस चीज़ को खुल के रख भी नहीं सकता हूँ। लेकिन तुम चिंता मत करो, दोबारा से सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा, मैं दोबारा से सब कुछ ठीक कर दूँगा। तुम्हें बस मेरे लिए थोड़ा सा वेट करने की ज़रूरत है। फिर चाहे ये मेल हो या फीमेल हो, ये दोनों के लिए ही प्रिडिक्शन है। जिस किसी ने भी कार्ड नंबर टू चूज़ किया है, ये वाला कार्ड चूज़ किया है, मैं उनके लिए प्रिडिक्शन करना चाहता हूँ कि आ, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि उनका पार्टनर उनको कब मैसेज करेगा या कब कांटेक्ट करेगा। तो उनका पार्टनर बेहद ही जल्दी, बहुत ही जल्दी इसी महीने उनसे कांटेक्ट कर सकता है, उनसे बात कर सकता है, उनको मैसेज कर सकता है।
दूसरी बात यह है कि क्यों वो अब तक आपको मैसेज नहीं कर रहे थे, ऐसा क्या कारण था? तो मैं बताना चाहता हूँ कि वो शुरू शुरू से ही, यानी वो इस रिलेशनशिप के अंदर उतना ज़्यादा सिंसियर, उतना ज़्यादा सिंसियरिटी, उतना ज़्यादा सीरियसनेस शो ही नहीं कर रहे थे, ना ही वो उतना ज़्यादा सीरियस थे। वो प्यार तो करते थे लेकिन वो उस रिश्ते की अहमियत को अब तक समझ नहीं पाए थे। वो एकदम से इस बच्चे की तरह थे जो कि बस आँख मीच के जो उनके रिश्ते में आ रहा है, अगर वो आप, आप उनकी लाइफ का एक पार्ट बन गए हो तो उन्होंने आपको एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन अब उनको सब कुछ रियलाइज़ होने लग गया है, अब उनको हर एक चीज़ समझ में आने लग गई है कि मैंने क्या गलती की है और मैंने क्या गलती नहीं की है। सो नाउ वो आपको बहुत ही जल्द कांटेक्ट करेंगे, वो अपने दिल की बात आपको बताएंगे, आपको दोबारा से मनाएंगे, आपको बोलेंगे कि यार I am really sorry, please आप वापस मेरी ज़िंदगी में आ जाओ। जिस किसी ने भी कार्ड नंबर थ्री को चूज़ किया है, यानी इस वाले कार्ड को चूज़ किया है, मैं उसके लिए बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये कार्ड हमको बोल रहा है कि एटलीस्ट मैं आपके, आपसे कांटेक्ट करने में थ्री वीक्स से लेके थ्री मंथ्स तक का अभी टाइम और लूँगा, यानी तीन दिन से, ओ, तीन हफ्तों से लेके तीन महीनों का टाइम मुझे अभी और चाहिए। और दूसरी बात, वो ये भी कहना चाह रहे हैं कि वो आपको ये भी बता रहे हैं कि मैं आपसे कांटेक्ट क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसके पीछे कारण है कि वो अपनी खुद की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में लगे हुए हैं। वह बेहद ज़्यादा परिश्रम कर रहे हैं, वह बेहद ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि मैं अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर पाऊँ, जिससे कि लोगों को पता चले कि हाँ मैं कितना अच्छा कमा रहा हूँ, मैं कितना ज़्यादा ग्रोथ कर चुका हूँ, और लोग फिर कैसे ना कैसे तुम्हारी फैमिली तक इस बात को पहुँचा पाएँ कि यार देखो ये लड़का काफ़ी अच्छा कमा रहा है और काफ़ी अच्छा है और आपको अब देरी नहीं करनी चाहिए इस लड़के से आगे बढ़ने के लिए। ये उनका थॉट प्रोसेस है और कहीं ना कहीं वो जल्दी ही बोल रहे हैं कि मुझे तीन महीने का टाइम और दो, मैं एक एक्सीलेंट पोजीशन पे आने वाला हूँ और जल्दी ही मैं आपसे कांटेक्ट करूँगा और मैं खुद करूँगा।